तो देखिए, अब हम पढ़ने जाने वाले हैं modern India. हम manohar pandey बुक को ख़त्म कर रहे हैं, जिसमें हमारा ये चौथा वीडियो है, जिसमें अभी तक हमने पढ़ा ancient India, medieval India and अब हम पढ़ने वाले हैं modern India. ठीक है, तो मध्य वर्तमान भारत के बारे में हम पढ़ते हैं। देखिए, एडवेंट ऑफ द यूरोपियंस। तो देखिए, modern India में क्या हुआ था, यूरोपियन का आगमन हुआ था। तो चलिए हम पढ़ते हैं। हम सबसे पहला टॉपिक क्या है, एडवेंट ऑफ द यूरोपियन, किसमें, modern India में। तो एडवेंट ऑफ द यूरोपियंस, तो पोर्तुगीज, जो पोर्तुगीज थे ना, पोर्तुगीज, वो Vasco da Gama, Vasco da Gama reach the port of Calicut, जिसे कलकत्ता कहते हैं, ठीक है, इन चौदह सौ अंठानवे, in fourteen ninety eight during the reign of king Zamorin, किसके शासन के दौरान, the king Zamorin, ठीक है, हिंदू रूलर ऑफ कालीकट, जो कि क्या था, हिंदू रूलर था किसका, काल कलकत्ता का या कालीकट का। तो पहला पुर्तगाली कौन था, वास्को डी गामा, जो कि कलकत्ता पहुंच, कालीकट पहुंचा था चौदह सौ अंठानवे में। किसके शासनकाल में, किंग जमोरिन के शासनकाल में। कौन थे जमोरिन, कलकत्ता के हिंदू शासक थे, ठीक, कालीकट के हिंदू शासक थे। सेटलमेंट, सेटलमेंट देखिए, सेटलमेंट कहाँ कहाँ हुआ था सेटलमेंट इन लोगों का, Daman, Daman, Salsette, Chaul and Bombay west coast, Santhome near Madras and Hooghly, Hooghly, इन, इस, इन, इन जगहों पे उनका सेटलमेंट हुआ था। कहाँ कहाँ पे, देखिए, Daman, Salsette, Salsette, Chaul and Chaul and Bombay west coast, Santhome, Santhome near Madras and Hooghly, और हुगली के में। अल्फ, अल्फ, Alfonso, Alfonso de Albuquerque, Alfonso de Albuquerque, Alfonso de Albuquerque, the second governor of India, first being Francisco de Almeida, arrived in पंद्रह सौ नौ, fifteen hundred nine and captured Goa in fifteen hundred ten, पंद्रह सौ दस ए डी। तो देखिए, जो अल्फोंसो डी अल्बुक्योरिक्यू है ना, वो the second governor of India, जो कि सेकंड गवर्नर था इंडिया का, फर्स्ट बीइंग, और जो फर्स्ट पहला गवर्नर कौन था, फ्रांसिस्को, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, ठीक है। तो जो second governor of India arrived in पंद्रह सौ नौ एंड कैप्चर गोवा इन पंद्रह सौ दस। तो किसने गोवा कैप्चर किया था, अल्फोंसो डी अल्बुक्योरिकिया। फिर आए डच। अभी हमने पढ़ा पुर्तगाली, पुर्तगालीज आए, अब आए डच। अब कौन आए, डच आए, अब डच आए, ठीक है। Dutch East India Company was formed in सोलह सौ दो A D, sixteen Two A D Dutch were defeated by English at the battle of Bedara. तो देखिए जो डच लोग थे ना, अब अंग्रेज़ों से हारे थे किस लड़ाई में, कौन सा युद्ध हुआ था डच और अंग्रेज़ों के बीच में? Battle of battle of Bedara. कौन सा? बैटल ऑफ बेदरा। तो Dutch were defeated by English at the battle of Bedara, ठीक है, इन ए डी सत्रह सौ उनसठ, seventeen hundred fifty nine. And as per agreement the Dutch gain the control over Indonesia. और इस एग्रीमेंट के द्वारा जो डच थे gain the control over Indonesia, उन्हें इंडोनेशिया पर अधिकार मिल गया। And the British over India, और अंग्रेज़ों को भारत पर मिल गया, ठीक है। श्रीलंका एंड माल्या, और अंग्रेज़ों को भारत, श्रीलंका और माल्या पर मिल गया, और डचों को सिर्फ इंडोनेशिया पर रह गया था। और इंडोनेशिया में वैसे भी कुछ नहीं था, इसलिए डचों को दे दिया था, ठीक है। सत्रह सौ उनसठ में कौन सा युद्ध हुआ था? Battle of Bedara, battle of Bedara. फिर आया सेटलमेंट। सेटलमेंट, अब डचों का सेटलमेंट कहाँ कहाँ हुआ था? They set up their first factory at Masulipatnam. तो आपसे पूछे बचाओ, डचों ने अपनी प्रथम फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की थी? तो वह की थी मसूलीपट्टनम, मसूलीपट्टनम में डच लोगों ने अपनी पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में स्थापित की थी। कब? 1605 में। कब? 1605 में, ठीक है। Their other factories were at Pulicat, और इनकी और दूसरी फैक्ट्री थी पुलिकट में, चिनसूरा में, पटना में और बालासोर, बालासोर, नागापट्टनम, नागापट्टनम, कोचिन, कोचिन, सूरत, सूरत, कराईकाल, कराईकाल एंड कासिम बाजार, एंड कासिम बाजार, ठीक है। ये उनके कुछ सेटलमेंट थे। तो देखिए सबसे पहले कौन आए, हमने पढ़ा सबसे पहले आए पुर्तगीज, पुर्तगीज, पुर्तगीज के बाद कौन आए? डच आए, डच आए। डच के बाद कौन आए? अब आए इंग्लिश, अब आए अंग्रेज, ठीक है। तो the English East India Company was formed in 1599, 1599 under a charter granted by Queen Elizabeth in 1600। तो देखिए जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी वॉज फॉर्म्ड, वो बनी 1599 में under a charter, under a charter granted by Queen Elizabeth in 1600, ठीक है। जहांगीर ग्रांटेड अ फरमान, जहांगीर जो कि हुमायूं जो देखिए जहांगीर कौन था? अकबर का लड़का था, ठीक है। Granted a farman to captain William Hawkins, तो इसने फरमान जारी कर दिया था किसके लिए? कैप्टन विलियम हॉकिंस के लिए, permitting the English to erect a factory at Surat, कि वो सूरत में अपनी फैक्ट्री खोल सकते हैं। तो देखिए आपको पता है कि बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की थी। बाबर के बाद आया हुमायूं, हुमायूं के बाद आया अकबर, और अकबर की औलाद थी सलीम या जहांगीर। तो, तो क्या हुआ, the English East India Company was formed पंद्रह सौ निन्यानवे में ईस्ट इंडिया कंपनी बनी under, under a charter granted by Queen Elizabeth in sixteen hundred. सोलह सौ में एक चार्टर दिया किसने, इंग्लैंड की जो महारानी थी क्वीन एलिजाबेथ ने। और जहांगीर, और जो जहांगीर था मुगल वंश का शासक, ग्रांटेड अ फरमान, उसने फरमान दिया, एक तरीके से अनुमति दी टू कैप्टन विलियम हॉकिंस, किसको, कैप्टन विलियम हॉकिंस को, कैप्टन विलियम हॉकिंस को परमिटिंग द इंग्लिश, किस लिए, परमिटिंग द इंग्लिश, इंग्लिशों को अनुमति to erect a factory, factory शुरू करने की एट सूरत, एट सूरत कब, सोलह सौ तेरह में, सोलह सौ तेरह में, ठीक है। अब आपसे ये भी पूछ सकता है कि अंग्रेज़ों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ लगाई थी, तो वो सूरत में ही लगाई थी। किस, कैप्टन विलियम हॉकिंस के सहयोग से, कहाँ पे, सूरत में, किसके शासनकाल में, जहांगीर के शासनकाल में, कब को, सोलह सौ तेरह में। फिर आया 1615, उसके दो साल बाद Sir Thomas Roe, Sir Thomas Roe succeeded in getting an imperial farman to trade and establish factory in all part of the Mughal empire by ruler Jahangir. तो देखिए अभी तक सिर्फ सूरत में ही इनको परमिशन मिली थी, लेकिन 1615 में सर थॉमस रॉय आए। कौन आए? सर थॉमस रॉय आए, सर थॉमस रॉय आए, सर थॉमस रॉय आए। इन्होंने क्या किया, इन्होंने, इन्होंने क्या किया, जहांगीर को बस फिदा कर लिया। जहांगीर को क्या कर लिया, फिदा कर लिया, जिससे खुश होकर जहांगीर ने क्या किया, इम्पीरियल फरमान, मतलब एक तरीके से राजाधिकार, राजाधिकार, राजकीय फरमान मिल गया इनको टू ट्रेड, बिजनेस करने का, एंड एस्टेब्लिश फैक्ट्री, और अपनी फैक्ट्री की स्थापना करने का, in all part of the Mughal empire, Mughal empire के सभी क्षेत्रों में बाय रूलर जहांगीर, और जहांगीर के द्वारा, ठीक है। इन सोलह सौ नब्बे, इन सोलह सौ नब्बे, सोलह सौ नब्बे में क्या हुआ था, इन सोलह सौ नब्बे, इन सोलह सौ नब्बे, एक को मिनट, इन सोलह सौ नब्बे अ फैक्ट्री वॉज एस्टेब्लिश्ड। अब देखिए सोलह सौ तेरह में हुआ, फिर सोलह सौ पंद्रह में हुआ, सोलह सौ तेरह में पहली सूरत में, फिर विलियम हॉकिंस के समय सोलह सौ पंद्रह में सर, सर थॉमस रॉय के समय इम्पीरियल फरमान मिल गया, जिससे मुगल शासन के, के किसी भी क्षेत्र में वो फैक्ट्री लगा सकते थे, ठीक है। फिर इसके बाद में आपको आपका जो सोलह सौ नब्बे आया, क्या आया? सोलह सौ नब्बे। अब सोलह सौ नब्बे में क्या स्पेशल हुआ? अब फैक्ट्री वॉज अब फैक्ट्री वॉज एस्टेब्लिश्ड, हाँ सोलह सौ नब्बे में क्या हुआ? अब फैक्ट्री वॉज एस्टेब्लिश्ड, एक फैक्ट्री की स्थापना की गई एट, एट कहाँ पे? सोलह सौ नब्बे में क्या हुआ जानते हैं, पहले इसको करते हैं लॉक, ठीक है। सोलह सौ नब्बे में क्या हुआ? अब factory was established at Sutant Sutanti by Job Charnock, by Job Charnock in 1698 following the acquisition of zamindari of three villages. तो देखिए 1690 में तीन गांव की ज़मींदारी को अधिग्रहण कर कर जो जैब चारनॉक थे, कौन थे? जैब चारनॉक, उन्होंने एक फैक्ट्री की बनाई कहाँ पर? सुतंती में। कब? सोलह सौ अंठानवे में। Following the acquisition of zamindari of three villages of, कौन कौन से गांव की ज़मींदारी? सुतंती, सुतंती, कालीकट्टा, कालीकट एंड गोविंदपुर और गोविंदपुर। The city of Calcutta, जो कि शहर था कलकत्ता का, वॉज फाउंडेड और city of Calcutta was founded और सिटी कलकत्ता की स्थापना की गई, ठीक है। Fort William was set up in Fort William, और जो फोर्ट विलियम था, फोर्ट विलियम था उसकी स्थापना की गई सत्रह सौ में। तो देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्या है कि इन सोलह सौ नब्बे, सोलह सौ नब्बे में अब फैक्ट्री वॉज एस्टेब्लिश्ड, एक फैक्ट्री की स्थापना की गई एट सुतंती, सुतंती में बाय जैब चारनॉक, जैब चारनॉक के द्वारा इन सोलह सौ अंठानवे, सोलह सौ अंठानवे में following the acquisition of zamindari of three villages Sutanti, Kalikat और Govindpura. The city of Calcutta was founded, the city of Calcutta found किया गया, स्थापना स्थापित किया गया, ठीक है। तो देखिए किस किस की विलेज की ज़मींदारी लेकर कलकत्ता बनाया गया था? सुतंती, कालीकट्टा, कालीकट और गोविंदपुरा, ठीक है। फोर्ट विलियम वो सेटअप और फोर्ट विलियम बनाया गया, मतलब एक किला विलियम फोर्ट बनाया गया, कब? सत्रह सौ में, ठीक। फिर इन सत्रह सौ सत्रह, सत्रह सौ सत्रह में क्या हुआ? John Sherman, John Sherman obtained a farman from Farrukhsiyar, Farrukhsiyar which gave, which gave Which gave large concession to the company. This farman has been called the Mag, Magna Carta of the company. Magna Cart Magna Carta of the company. तो देखिए फिर क्या हुआ, फिर ये हुआ कि इन सत्रह सौ सत्रह सत्रह सौ सत्रह में जो जॉन सुरमान थे उन्होंने एक ऑब्टेंड अ फरमान, एक फरमान हासिल किया। किससे? फर्स फर्रुखसियार फर्रुखसियार से बेच गए जिसने दिया, जिसने क्या दिया, जिसने दिया लार्ज कंसेशन, एक बड़ी छूट टू the company, company के लिए। This farman has been called the Magna Carta of the company, इसे कंपनी का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है, Magna Carta. Battle of Plassey, अब प्लासी का युद्ध हुआ तो battle of Plassey most important है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि बताओ प्लासी का युद्ध किन किन के बीच में हुआ था और कब हुआ था। तो बैटल ऑफ प्लासी हुआ सत्रह सौ सत्तावन में, आपको पता है सत्रह सौ अट्ठावन में बैट, बैटल ऑफ प्लासी कब हुआ? सत्रह सौ सत्तावन में। बैटल ऑफ प्लासी कब हुआ? सत्रह सौ सत्तावन में। तो देखिए बैटल ऑफ प्लासी हुआ सत्रह सौ सत्तावन में। इंग्लिश डिफीटेड, इंग्लिश अंग्रेजों ने हराया किसको? सिराजुद्दौला को, the Nawab of Bengal, जो कि क्या था? नवाब ऑफ बंगाल था। मोस्ट इम्पोर्टेंट है। आपसे पूछे प्लासी का युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। किस किस के बीच हुआ? अंग्रेजों और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुआ। किसकी जीत हुई थी? अंग्रेजों की जीत हुई थी और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला की हार हुई थी। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में। किस किस के बीच हुआ था? अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच में। किसकी हार हुई थी? सिराजुद्दौला की हार हुई थी। ठीक है, इंपॉर्टेंट है इसलिए इतनी बार रिपीट किया है। ठीक है, अब आता है battle of Buxar. Battle of Buxar कब हुआ? सत्रह सौ चौंसठ में। इसके सात साल बाद सत्रह सौ सत्तावन में हुआ प्लासी। प्लासी के सात साल बाद सत्रह सौ चौंसठ में हुआ बैटल ऑफ बक्सर। इसमें क्या हुआ था बैटल ऑफ बक्सर में? कैप्टन मुनरो, जो कैप्टन मुनरो थे उन्होंने डिफीटेड किया था किसको? Joint forces of Mir Qasim, Mir Qasim और Mir Qasim of Bengal and Sirajuddaula Awadh and and Shah Shah Alam द्वितीय मुगल। तो देखिए जो बैटल ऑफ बक, देखिए बैटल ऑफ प्लासी सिर्फ दो लोगों के बीच में लगा लड़ा गया था सत्रह सौ सत्तावन में, अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच में। लेकिन बैटल ऑफ जो बक्सर था सत्रह सौ चौंसठ में लड़ा गया था। देखिए बक्सर था सत्रह सौ चौंसठ में लड़ा गया था। तो ये ये देखिए एक एक तरफ थे अंग्रेज़ों की तरफ से जो कैप्टन थे लड़ा, लड़ने के लिए सेनापति, वो थे कैप्टन मुनरो, कैप्टन मुनरो। तो ये किस किस के बीच में लड़ा गया? कैप्टन मुनरो, ठीक है। और एक साइड थे कैप्टन मुनरो और दूसरी साइड कौन कौन थे? देखिए मीर कासिम था, मीर कासिम था, ठीक है। और इसके बाद में आपका सिराजुद्दौला था, सिराजुद्दौला था, और फिर आपका कौन था? मीर कासिम था, शुजाउद्दौला। देखिए ये सिराजुद्दौला अलग है और शुजाउद्दौला अलग है, ठीक है। तो ये याद रखें, ये बंगाल का नवाब था, ये अवध का था शुजाउद्दौला, ठीक है। एंड शाह आलम द्वितीय के बीच लड़ा गया। तो आपसे पूछे, देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट ये पूछा जाता है कि बैटल ऑफ बक्सर कब हुआ, तो ये 1764, सत्रह सौ चौंसठ में हुआ। बैटल ऑफ प्लासी कब हुआ? 1757 में हुआ। बैटल ऑफ बक्सर कब हुआ? 1764 में हुआ। किस अंग्रेज़ों की तरफ से कौन लड़ा था? कैप्टन मुनरो। कौन था? कैप्टन मुनरो। किन को हराया था? मीर कासिम और बंगाल, बंगाल के मीर कासिम को, शुजाउद्दौला अवध को, एंड शाह आलम द्वितीय मुगल को, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। अब बात आती है दनेश, डेनिश या डने, Danish, the Danish East India, Danish, Danes, the Danish East India Company was formed in 1660। The Danish, Danish colony Tranquebar, the Danish colony Tranquebar was established on southern Coromandel coast of India. तो साउथर्न कोरोमंडल कोस्ट मतलब ये जो गुजरात का ये हिस्सा होता है ना, इसे कोरोमंडल कोस्ट कहते हैं, ठीक है। तो इसमें जो था वो क्या किया गया था? Danish colony Tranquebar was established on southern Coromandel coast of India. किसके द्वारा? ईस्ट डेनिश लोगों के द्वारा, ठीक है। सेटलमेंट देखिए सेरामपुर, सेरामपुर जो बंगाल में है, एंड ट्रैंक्यूबार जो कि तमिलनाडु में है, sold their settlement to English. और इन्होंने अपनी जो सेटलमेंट थी, मतलब कि जो फैक्ट्री या कुछ कुछ दुकान है, वो किन को बेच दी थी? वो अंग्रेज़ों को बेच दी थी 1845 में। ये आए 1616 में और बेच दी 1845 में अंग्रेज़ों को, ठीक है, क्योंकि अंग्रेज़ इनकी पुसानी नहीं दे रहे थे। फिर आए फ्रेंच, फिर आए फ्रेंच, फिर आए कौन? फ्रेंच आए। The French East India Company was formed by Colbert, Colbert. The French East India Company was formed by Colbert under state patronage in 1664। The first French factory was established at Surat. तो देखिए पहली जो फ्रेंच फैक्ट्री थी, पहली फ्रेंच फैक्ट्री थी कहाँ पर एस्टेब्लिश की गई थी? सूरत में। किसके द्वारा? बाय फ्रैंकोइस कारोन के द्वारा। किसके द्वारा? बाय फ्रैंकोइस कारोन के द्वारा। कब? सोलह सौ अड़सठ में, 1668 में। अब फैक्ट्री एट मसूलीपट्टनम, और अब फैक्ट्री एट मसूलीपट्टनम, मसूलीपट्टनम में भी एक फैक्ट्री लगाई। कब? सोलह सौ उनहत्तर में। कब? सोलह सौ उनहत्तर में, 1669 में। French were defeated by English in battle of Wandiwash. देखिए बांडीवास का एक युद्ध हुआ, बाणी बानीवास का युद्ध भी कहते हैं। बांडीवास के युद्ध हुआ 1760 में, जिसमें फ्रेंचों की हार हुई थी। किस किन, किन ने हराया था फ्रेंचों को? अंग्रेजों ने हराया। तो आपसे पूछे बताओ बैटल ऑफ बांडीवास किस किस के बीच हुआ था? अंग्रेज और फ्रेंचों के बीच हुआ था। किसकी हार हुई थी? फ्रेंचों की हार हुई थी। कब हुआ था? 1760 में हुआ था। कब हुआ था? 1760 में हुआ था ये आपका। फिर इसके बाद में आया आपका फिर गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। देखिए अभी तक ये सब चल रहा था, लेकिन अब देखिए बैटल ऑफ इसके बाद आया आपका गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल तो Warren Hasting, Warren Hasting, Warren Hasting सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ पचासी, ग्यारह साल। Brought the dual government to an end by the Regulating Act सत्रह सौ तिहत्तर। Brought the dual government to an end by the regulator Regulating Act सत्रह सौ तिहत्तर। The Act of सत्रह सौ इक्यासी made clear demarcation between the jurisdiction of the Governor General in Council and Supreme Court at Calcutta. फिर क्या हुआ? The Act of seventy hundred eighty one, सत्रह सौ इक्यासी का जो कानून था, मेड क्लियर, उसने क्लियर कर दिया डिमार्केशन बिटवीन, डिमार्केशन किस किस के बीच में, the jurisdiction न्यायाधिकरण of the Governor General, of the Governor General in Council and Supreme Court, और सुप्रीम कोर्ट के बीच में कलकत्ता में, ठीक है। पिट्स इंडिया एक्ट, अब आया पिट्स इंडिया एक्ट जो कि सत्रह सौ चौरासी में आया। देखिए सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ पचासी वॉरेन हेस्टिंग था। फिर आया पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में आया। रोहिला वॉर जो जो जिसमें हुआ रोहिला वार सत्रह सौ चौहत्तर। फर्स्ट मार्स मराठा वॉर, पहला मराठा युद्ध सत्रह सौ पचहत्तर सत्रह सौ बयासी। And treaty of Salbai with Maratha, और ट्रीटी हुई किसके साथ? मराठाओं के साथ सालाबाई की संधि हुई सत्रह सौ बयासी में। And second second Mysuri war, और द्वितीय मैसूरी युद्ध हुआ, सेकंड मैसूरी वॉर, द्वितीय मैसूरी युद्ध हुआ सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी में, ठीक है। Foundation of Asiatic Society of Bengal, foundation of Asiatic Society of Bengal, Asiatic Society की स्थापना की गई बंगाल में सत्रह सौ चौरासी में।
In Calcutta, Bengal के कलकत्ता में किसके द्वारा? बाय सर विलियम जोन्स के द्वारा। तो देखिए आपसे इम्पोर्टेंट है, पूछ सकता है कि बताओ एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब की गई, तो वो की गई सत्रह सौ चौरासी में। कहाँ की गई? कलकत्ता, बंगाल के कलकत्ता में की गई। किसके द्वारा की गई? सर विलियम जोन्स के द्वारा की गई, सर विलियम जोन्स के द्वारा की गई। English translation of Bhagavad Gita by Charles Wilkinson in सत्रह सौ पचासी। देखिए इंग्लिश ट्रांसलेशन हुआ था भगवत गीता का, श्रीमद् भागवत गीता का, बाय किसके द्वारा? चार चार्ल्स बिलिक चार बिल्किंस, चार्ल्स बिल्किंस के द्वारा। कब? सत्रह सौ पचासी में। चार चार्ल्स बिल्किंस के द्वारा सत्रह सौ पचासी में। अब आगे बढ़ते हैं, फिर आया लॉर्ड कार्नेविल्स, लॉर्ड कॉर्नवालिस आया, लॉर्ड कोरोना नहीं, लॉर्ड कॉर्नवालिस आया, लॉर्ड कॉर्नवालिस आया, Lord Cornwallis, Lord Cornwallis, Lord Cornwallis, Lord Cornwallis कौन थे? सत्रह सौ छियासी सत्रह सौ तिरानवे, सात साल तक आए। थर्ड मैसूरी वॉर, तीसरा मैसूरी युद्ध था, सत्रह सौ सत्तर से बानवे के बीच में लड़ा गया। कौन कौन किसने लड़ा था? लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासन के दौरान लड़ा गया। Treaty of Seringapatam, treaty of संधि सेरिंगापट्टनम की संधि हुई, ट्रीटी ऑफ सेरिंगापट्टनम, सेरिंगापट्टनम की संधि हुई। Introduced permanent settlement in Bengal and Bihar, और स्थापित किया एक परमानेंट स्थायी settlement in Bengal and Bihar in seventeen hundred ninety nine ninety three. He is called the father of civil service in India. इसे कहा जाता है सिविल सर्विस का पितामह, father of civil service in India किसको कहा जाता है? याद रखें किसको कहा जाता है? लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस को father of civil service in India कहा जाता है, father of civil service in India कहा जाता है। तो he is called the father of civil service in India. Introduce judicial reform by the separating revenue administration from judicial administration and established a systematic established a system of circles thanas headed by a daroga and Indian. ठीक है, तो इसने थाना थाने बनाए थे, established a system of circle थाने बनाए, इससे पहले थाने नहीं होते थे, और जिसका हेड कौन होता था? दरोगा होता था।
ठीक है। ट्रांसलेशन ऑफ अभि अभिज्ञान शकुंतलम इन इंग्लिश, अभिज्ञान शकुंतलम का ट्रांसलेशन करवाया इसने अंग्रेजी में, किसने? बाय विलियम जोन्स इन सत्रह सौ उन्यासी। देखिए यहाँ पे याद रखें, भगवत गीता का कब हुआ था? विलियम, देखिए चार्ल्स विल्किंसन ने किया भगवत गीता का, चार्ल्स विल्किंसन ने किया। और लेकिन जो शकुंतलम, अभिज्ञान शकुंतलम था उसका विलियम जोन्स ने किया, ठीक है। सर जॉन शोर, फिर आए सर जॉन शोर आए, सर जॉन शोर सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ अंठानवे एडी, ठीक है। सर जॉन शोर आए, played an important role in the introduction of permanent settlement, एक बहुत महत्वपूर्ण अपना वो यो निभाया, किसमें रोल निभाया, किसमें, in introduction of permanent settlement. Battle of Kharda between the Nizamas and Marathas are as happened in the presence of Sir John Shore. तो battle of Kharda, battle of Kharda between the Nizam and the Marathas सत्रह सौ पंचानवे। लॉर्ड वेलेसली, लॉर्ड वेलेसली आए, लॉर्ड वेलेजली, लॉर्ड वेलेजली आए कब? सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच में लॉर्ड वेलेजली आए। Introduction of the subsidiary alliance, इन्होंने इंट्रोडक्शन किया किसका? सब्सिडरी अलायंस सत्रह सौ अंठानवे में। First alliance with Nizam of Hyderabad, पहला अलायंस था निजाम ऑफ हैदराबाद के साथ। फॉलोड बाय मैसूर, मैसूर के बाद Tanjore, Awadh, the Peshwa, the Bhonsle and the Scindia. Treaty of Bassein, treaty of Bassein, treaty of Bassein अठारह सौ दो and the second Maratha war और द्वितीय मराठा वॉर। फिर आए जॉर्ज बार्लो, जॉर्ज बार्लो 1805 से 1807, वेलोर म्यूटनी और वेलोर म्यूटनी हुई थी, ठीक है। फिर आए Lord Minto first, Lord Minto first 1807 से 1813, concluded, conclude, concluded treaty of Amritsar, treaty of Amritsar की संधि हुई विथ महाराज रंजीत सिंह, महाराजा महाराज रंजीत सिंह के साथ 1809 में। चार्टर एक्ट ऑफ 1813 was pass, 1813 का चार्टर एक्ट पास किया गया। फिर आए लॉर्ड हेस्टिंग 1813 से 1823, 20 साल के लिए। एंग्लो नेपाल वॉर 1814 से 1816 was फर्स्ट देखिए एंग्लो नेपाल वॉर हुआ कब? 1814 से 1816 and treaty of Sugauli and treaty of Sugauli 1816 में हुई, ठीक है। फिर आए थर्ड मराठा वॉर, तृतीय मराठा युद्ध हुआ किस 1817 से 1818 में, किस किस के बीच में? Dissolution of Maratha confederacy confederacy and creation of Bombay presidency. Maratha पद को, पातशाही को समाप्त कर दिया गया और बॉम्बे प्रेसिडेंसी की स्थापना की गई और बॉम्बे प्रेसिडेंसी की स्थापना की गई। पिंडारी वॉर, पिंडारी वॉर था and establishment of Ryotwari system, Ryotwari system का एस्टेब्लिश्ड हुई by Thomas Munro, Thomas Munro के द्वारा 1820 में। फिर आए लॉर्ड एमहर्स्ट, लॉर्ड एमहर्स्ट एक कब आए? 1823 से 1828। फर्स्ट बर्मीज, फर्स्ट बर्मीज थे, फर्स्ट बर्मीज वॉर 1824 से 1826। Treaty of Yandu Yandabo, treaty of Yandabo 1826 and capture of Bharatpur 1826। फिर इसके बाद में आए governor general of India, governor general of India, ठीक है। देखिए हमने कहाँ से पढ़ा था, यहाँ तो हमने पढ़ लिया था, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल पढ़ा था, ठीक है। अब पढ़ेंगे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। तो देखिए governor general of India, Bharat का governor general Lord William Bentinck. कौन? Lord William Bentinck, Lord William Bentinck. और आपसे पूछे बंगाल का गवर्नर जनरल, बंगाल का governor general Warren Hasting, Warren Hasting. और भारत का governor general Lord William Bentinck, Lord William Bentinck. 1828 से 1835, सात साल। देखिए चार्टर एक्ट ऑफ 1833 was passed and he was made the first governor general of India. और इसे भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया। किसको? वो विलियम, किसको बनाया गया? विलियम बेंटिक को, विलियम बेंटिक को, ठीक है। कब? चार्टर एक्ट ऑफ 1833 के बाद जो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे, इनके, इनको भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया।
इससे पहले the designation given was governor general of Bengal. इससे पहले जो पद था वो था गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, लेकिन 1833 के चार्टर एक्ट के बाद गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कहा जाने लगा, ठीक है। और first governor general of India थे लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। Carried out social reform, carried out social reform like prohibition of sati, sati प्रथा पर रोक अठारह सौ उनतीस में, एलिमिनेशन ऑफ ठग, जो डकैत थे, ठग्स थे, उनका एलिमिनेट करने का प्रयास किया गया 1830 में ऑन मैकोलोज। और इसी के समय 1833 के समय ही लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय ही, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय ही, मतलब प्रथम गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के टाइम ही जो मैकोले था, जो मैकोले था रिकमेंडेशन, उसके रिकमेंडेशन के आधार पर English was made the medium of higher education, English को उच्च शिक्षा का माध्यम बना दिया गया, इससे पहले नहीं था, ठीक है। Suppressed female infanticide and child sacrifice, suppressed कम करने की कोशिश की गई किसको, female infanticide and child sacrifice, और जो बच्चों की बलि प्रथा थी उसको भी दबाने की कोशिश की गई, ठीक है। फिर आया लॉर्ड मेटकैल्फ, लॉर्ड मेटकैल्फ आया, लॉर्ड मेटकैल्फ 1835 से 1836, known as liberator of the press in India, जिसे liberator of the press of press को स्वतंत्र करने वाला माना जाता है, किसको, लॉर्ड मेटकैल्फ को। फिर आए लॉर्ड ऑकलैंड आए 1836 से 42, फर्स्ट अफगान वॉर, पहला अफगान वॉर हुआ 1838 से 42, a disaster for the English, जो कि अंग्रेज़ों के लिए एक डिजास्टर, एक व्यवधान साबित हुआ, ठीक है। फिर आए आपके लॉर्ड, लॉर्ड एलेंगबोरो, लॉर्ड एलेंगबोरो आया 1842 से 44 में, brought an end to the Afghan war, जो लेके गया अफगान वॉर को अंत में। वॉर विथ ग्वालियर, ग्वालियर के साथ युद्ध हुआ 1843 में। Annexation of Sindh by Charles Napier, और सिंध का अनेक्सेशन किया गया, हड़प्पा किया गया किसको, सिंध को, by Charles Napier, Charles Napier के द्वारा 1843 में। लॉर्ड हार्डिंज ए अठारह सौ चवालीस से अठारह सौ अड़तालीस AD, first Anglo Sikh war, प्रथम एंग्लो सिख वॉर हुआ 1845 से 46 में लॉर्ड हेडिंग के उसमें And treaty of Lahore, और लाहौर की ट्रीटी हुई। और 1846 gave preference to English educated person in employment, और प्रेफरेंस दी गई, प्राथमिकता दी गई किसको, टू इंग्लिश एजुकेट, जो इंग्लिश माध्यम से पढ़े लिखे व्यक्ति थे उनको काम काज में, ठीक है, कामों में, एम्प्लॉयमेंट में। फिर इसके बाद आए लॉर्ड डलहौजी। फिर इसके बाद कौन आए, लॉर्ड डलहौजी आए 1848 से अठारह सौ छप्पन AD. Introduction of doctrine of lapses, lapse introduction किया गया डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स का। And annexation of and annexation of Satara, और सतारा का अधिग्रहण किया गया 1848 में। जयपुर एंड संबलपुर अठारह सौ उनचास में, उदयपुर अठारह सौ बावन, झांसी अठारह सौ तिरपन, नागपुर अठारह सौ चौवन एंड अवध अनेक्स्ड इन अठारह सौ छप्पन on account of Male on account of maladministration. एक गंदी नीति, गंदे शासन के द्वारा लॉर्ड डलहौजी की हड़प्पा नीति के द्वारा हड़प्पा किया गया। किस किस को, लॉर्ड डलहौजी आया अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ छप्पन में, इम्पोर्टेंट है, आपसे पूछ सकता है लॉर्ड डलहौजी, ठीक है। तो introduction of doctrine of lapse, doctrine of lapse and annexation of Satara, annexation की अधिग्रहण किया गया, हड़प्पा, हड़प्पा, हड़प लिया गया किसको, सतारा को 1848 में, जयपुर को, जयपुर एंड संबलपुर को अठारह सौ उनचास में, उदयपुर को अठारह सौ बावन में, झांसी को अठारह सौ तिरपन में, नागपुर को अठारह सौ चौवन में, अवध को अठारह सौ छप्पन में, ठीक है। तो ये लॉर्ड डलहौजी ने हड़प्पे थे। Laid down the first railway line, पहली रेलवे लाइन बिछाई गई between Bombay and Thane, Bombay and Thane के बीच में, बॉम्बे एंड थाने, बोने, बॉम्बे एंड थाने के बीच में अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ तिरपन में। Telegraph line between Calcutta and Agra, और टेलीग्राफ लाइन बिछाई गई किसके बीच में, कलकत्ता एंड आगरा के बीच में। And postal reform, and postal reform first issue of the Indian stamp in Karachi in अठारह सौ चौवन with the post office act. तो देखिए इसने कुछ काम किए हैं, उन कामों को आप याद रखें कि इसने फर्स्ट रेलवे लाइन बिछाई between Bombay and Thane, Bombay and Thane के बीच में अठारह सौ तिरपन में। टेलीग्राफ लाइन, टेलीग्राफ लाइन जो थी बिटवीन किस किस के बीच में, कलकत्ता एंड आगरा के बीच में। एंड पोस्टल रिफॉर्म, और जो पोस्टल रिफॉर्म थे first issue of Indian stamp in Karachi अठारह सौ चौवन with the post office act.
फिर आया widow widow remarriage act. Widow remarriage act आया अठारह सौ छप्पन में। The main force being इस बार जो मेन मेन फोर्स क्या था, बीइंग ईश्वर चंद विद्यासागर, ईश्वर चंद विद्यासागर। तो देखिए पुनर्विवाह, विधवा विवाह, विधवा विवाह एक्ट आया अठारह सौ छप्पन में, जिसका मेन जो था ना वो कौन थे, ईश्वर चंद विद्यासागर। तो आपसे पूछ सकता है विधो विधवा की पुनः शादी का जो वो कौन थे, मेन फोर्स कौन थे, ईश्वर चंद विद्यासागर थे अठारह सौ छप्पन में। Started public works department, started public works department, Grand Trunk Road and harbour of Karachi, Bombay and Calcutta developed. Charter Act अठारह सौ तिरपन, selection to civil service through competitive examination. Charter Act आया अठारह सौ तिरपन का, जिसमें सिलेक्शन होने लगा, जिसमें सिलेक्शन होने लगा जो सिविल सर्विस सर्वेंट थे उनका कंपटीशन एग्जाम के through. Started engineering college, engineering college की शुरुआत हुई एट रुड़की, रुड़की में। Made Shimla the summer capital, और शिमला को समर कैपिटल बनाया गया। अब तक हमने पढ़े गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, अब हम पढ़ेंगे वायसराय ऑफ इंडिया। किसके बारे में? वायसराय ऑफ इंडिया के बारे में। तो लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ, the last governor general and the first viceroy. तो लॉर्ड कैनिंग थे वो लास्ट तो गवर्नर जनरल जनरल थे, लेकिन फर्स्ट वायसराय थे, ठीक है, फर्स्ट वायसराय थे। विड्रॉ डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्सेस, इन्होंने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की को वापस ले लिया गया, हटा दिया गया। रिवोल्ट ऑफ सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, ठीक है। म्यूटनी टुक प्लेस और शहीद शहीद म्यूटनी टुक एक विद्रोह ने विद्रोह हुआ सेना के बीच में, ठीक है, सैनिकों के बीच में, आर्मी में। इंडिया पिनल कोड और इंडिया पिनल कोड अठारह सौ सात वो साठ was passed. Indian Penal Code IPC pass किया गया अठारह सौ साठ में, ठीक है। Pass the act, pass the act अठारह सौ अट्ठावन which ended the rule of the East India Company. अठारह सौ अट्ठावन में उन्होंने एक एक्ट पास किया which and उसने ख़त्म कर दिया rule of East India Company, East India Company का रूल, ठीक है। द यूनिवर्सिटीज़ ऑफ कलकत्ता, जो कलकत्ता विश्वविद्यालय थे, कलकत्ता में जो विश्वविद्यालय थे, and Bombay and Madras were specialist. Universities of Calcutta, Bombay and Madras were specialist. Calcutta University, Bombay University and Madras University की स्थापना की गई अठारह सौ सत्तावन में।
फिर आए लॉर्ड एल्गिन। लॉर्ड एल्गिन आए अठारह सौ बासठ एडी में, ठीक है। और बहावी मूवमेंट, इनके इनके समय कौन सा मूवमेंट हुआ था? बहावी मूवमेंट हुआ था। कौन सा मूवमेंट हुआ था? बहावी मूवमेंट हुआ था। अब पढ़ते हैं लॉर्ड जॉन लॉरेंस। एक मिनट का ब्रेक लेते हैं।
Lord John Lawrence Lord John Lawrence अठारह सौ चौंसठ से अठारह सौ उनहत्तर एस्टेब्लिश्ड स्थापना की the high court high court की एट कलकत्ता कलकत्ता में हाई कोर्ट की स्थापना की थी किसने? Lord Lord Lawrence Lord John Lawrence अठारह सौ चौंसठ से अठारह सौ उनहत्तर AD establish the high court at Calcutta Calcutta high court की स्थापना की गई बॉम्बे मद्रास एंड अठारह सौ पैंसठ में। Telegraph communication was open with Europe, created the Indian forest department. I F Indian forest की डिपार्टमेंट की स्थापना की गई, बनाया गया किसके द्वारा? जन सर लॉर्ड जॉन लॉरेंस के द्वारा। लॉर्ड मायो लॉर्ड मायो अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ बहत्तर Lord Mayo originated organised organised the Statistical Survey of India organise the Statistical Survey of India and for the first time in Indian and for the first time in Indian history a census was held in seventeen eighteen seventy one. तो देखिए जो लॉर्ड मेयो मेयो थे और उन्होंने ऑर्गेनाइज किया का the Statistical Survey of India Statistical Survey of India का and for the first time और पहली बार इन इंडिया भारत में हिस्ट्री भारत के इतिहास में पहली बार अ सेंसस वॉज हेल्ड ये सेंसस हुई थी कब? अठारह सौ इकहत्तर में। किसके किसके शासनकाल में? लॉर्ड मेयो के शासनकाल में।
Started the process of financial decentralization in India, established the Department of Agriculture and Commerce. Department of Agriculture and Commerce की स्थापना की गई थी, ठीक है। और याद रखें सर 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 जो लॉर्ड मेयो जो थे ना, लॉर्ड मेयो, उनके काम में पहली बार सेंसन हुई थी अठारह सौ इकहत्तर अठारह सौ इकहत्तर में। लॉर्ड मेयो के समय में अठारह सौ इकहत्तर में पहली बार क्या हुई थी? सेंसस हुई थी। कब? लॉर्ड मेयो के में अठारह सौ इकहत्तर में पहली बार सेंसस हुई थी लॉर्ड मेयो के में।
कब? 1871 में, लॉर्ड मेयो के में, ठीक है। तो organise the statistical survey of India and for the first time in India history a census was held in census was held in 1771, ठीक है। Started the process of financial decentralization in India, established the Department of Agriculture and Commerce, established the established the Rajkot College, Rajkot College at Kathiawar and Mayo College at Ajmer for the Indian princess. The established the Rajkot College at Kathiawar and Mayo College at Ajmer for the Indian princess. He was the only viceroy to be murdered in office by a Pathan convict in the Andaman, Andamans in 1872। अब आते हैं Lord Northbrook, Lord Northbrook, Lord Northbrook AD 1872 से 1876 AD. Kuka rebellion in Punjab, famine in Bihar. Kuka rebellion हुआ पंजाब में, किसके में? लॉर्ड नॉर्थब्रुक के में 1872 से 1876 में पंजाब में, famine in Bihar. Lord Mayo अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ बहत्तर organise the statistical survey of India and for the first time in India history a census was held in 1871. Started the process of financial decentralization in India, established the Department of Agriculture and Commerce, established the Raj, Rajkot College at the Kathiawar and Mayo College at Ajmer for the Indian Rajkumar. Indian princess. He was the only viceroy to uh, इन राजकुमारियों के लिए। He was the only viceroy to murd to be murdered in office by Pathan convict Pathan convict in the Andaman in 1872. Lord Northbrook Lord Northbrook अठारह सौ बहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर। Kuka rebellion in India Kuka rebellion in India in Punjab, famine in Bihar. Lord Lytton Lord Lytton अठारह सौ छिहत्तर अठारह सौ अस्सी known as the viceroy of reverse charter viceroy of reverse charter royal titles act अठारह सौ छिहत्तर and the assumption and the assumption of the title of Empress of India by Queen Victoria the Delhi Darbar in January अठारह सौ सतहत्तर।
Vernacular Press Act, also called the Gagging Act, to restrain the circular of printed matter, and the Arms Act made it mandatory for Indian to acquire license in arm 1878। Lord Ripon, Lord Ripon 1880 से अठारह सौ चौरासी, Lord Ripon. First Factory Act, First Factory Act of 1881 prohibited child labour under the age of 7. Local self government was introduced in 1882। Repealed the, repealed the Vernacular Press Act in 1882। Finance of the centre were divided. Finance of the centre were divided. Lord Ripon is regarded as the founding father of local self-governments in India. Lord Ripon. An education commission. An education commission was appointed under Sir William Hunter in 1882 to improve primary and secondary education. To improve primary and secondary e-, education. The Ilbert Bill controversy. The Ilbert Bill controversy 1883 enable Indian district magistrate to try European crim-, criminals. The Ilbert Bill controversy 1883 enable Indian district magistrate to try, to try European criminals. Lord Dufferin, Lord Dufferin, Lord Dufferin 1884 से 1888। थर्ड बर्मी, थर्ड बर्मीज वॉर अठारह सौ पचासी अठारह सौ छियासी। Establishment of Indian National Congress in 1885। Lord Lansdowne, Lord Lansdowne 1888 से अठारह सौ चौरानवे। Factory Act of 1891 granted weekly holiday, granted weekly holiday and stipulated working hours for women and children. तो आप साप्ताहिक छुट्टी की घोषणा किसने की थी? लॉर्ड लैंसडाउन ने। तो Factory Act of 1891 granted weekly holiday and stipulate working hours for women and children. Civil service were divided into imperial, provincial and subordinate service. Imperial, provincial and subordinate service में डिवाइडेड हो गई थी क्या? सिविल सर्विस, एक तो इम्पेरियल, प्रोविंशियल में और एक सबऑर्डिनेट सर्विस में। इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ अठारह सौ बानवे, इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ अठारह सौ बानवे, the Durand Commission, the Durand Commission defined the Durand Line. Durand Commission ने क्या किया था? Defined the Durand Line. Durand Line को डिफाइन किया था between British India and Afghanistan, British India and Afghanistan, now between Pakistan and Afghanistan, क्योंकि ये पीओके से है और पीओके कश्मीर का एक हिस्सा है जो कि भारत का अभिन्न अंग है, लेकिन पाकिस्तान का उसमें कब्जा है, इसलिए जो डुरंड रेखा है भारत और अफगानिस्तान अगर ऑप्शन में हो तो भारत और अफगानिस्तान, नहीं तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान होगा इन अठारह सौ तिरानवे। फिर आए लॉर्ड इरविन द्वितीय। लॉर्ड इरविन द्वितीय आए अठारह सौ चौरानवे से अठारह सौ निन्यानवे। साउथर्न अपराइजिंग ऑफ अठारह सौ निन्यानवे, ग्रेट फेमाइन ऑफ अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ संतानवे, बहुत बड़ा सूखा अकाल पड़ा अठारह सौ छियानवे संतानवे में। And Lyell commission on famine was establish, और लेयल लायल कमीशन की स्थापना की गई फेमाइन पर। लॉर्ड कर्जन आए। लॉर्ड कर्जन कब आए? लॉर्ड कर्जन अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच, अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच लॉर्ड कर्जन आए। A commission was appointed under Sir Thomas Raleigh. Commission was appointed under Sir Thomas Raleigh in 1902 to suggest reform regarding universities. The Indian Universities Act of 1904 was passed on the basis of its recommendation. Ancient Monument Preservation Act, Ancient Monument Preservation Act of 1904. Thus Archaeological Survey of India was established. Archaeological Survey of India कब एस्टेब्लिश्ड किया गया था? 1904 में किया गया था। Agriculture Research Institute, Agriculture Research Institute was established at Pusa in Delhi, at Pusa in Delhi. Partition Bengal in 1905 और 1905 में बंगाल का पार्टीशन किया गया। फिर इसके बाद में आए लॉर्ड मिंटो। लॉर्ड मिंटो आए 1905 से 1910। कौन आए? लॉर्ड मिंटो आए। स्वदेशी मूवमेंट, इन्होंने स्वदेशी मूवमेंट हुआ इनके शासनकाल में 1905 से 1908 में। Foundation of Muslim League, Muslim League की स्थापना हुई थी किसके में? लॉर्ड मिंटो के कार्यकाल में। मुस्लिम लीग 1906 में। Surat session and split in the Congress, Surat session हुआ कांग्रेस का और कांग्रेस का विभाजित हुआ किसमें? गरम दल और सॉरी उसमें मुस्लिम लीग और कांग्रेस में कांग्रेस का विभाजन हुआ 1907 में। मोर्ले मिंटो रिफॉर्म 1909 और मोर्ले मिंटो रिफॉर्म लगाया 1909 में। फिर इसके बाद में आए लॉर्ड हार्डिंगे। लॉर्ड हार्डिंज 1910 से 1916। Capital shifted from Calcutta to Delhi, capital को शिफ्टेड किया गया कलकत्ता से दिल्ली लॉर्ड हार्डिंगे के कार्यकाल में 1911 में Delhi Darbar partition of Bengal was cancelled. Delhi Darbar और partition of Bengal was cancelled. The Hindu Mahasabha was founded. Hindu Mahasabha की स्थापना की गई कब, किसके किसके कार्यकाल में? लॉर्ड हार्डिंगे के कार्यकाल में। वॉज फाउंडेड इन 1915 किसके द्वारा? बाय पंडित मदन मोहन मालवीय, पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा 1915 में। फिर आए लॉर्ड के, के, कैलमोस कैम्सफोर्ड, लॉर्ड कैम्सफोर्ड आए जो कि 1916 से 1921 रहे। Gandhi return to India, Lord Chelmsford Chems Lord Chelmsford के ही शासनकाल में गांधी भारत वापस आए थे। एंड फाउंडेड और स्थापना की थी द साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम की इन 1916 1916 में। एंड चंपारण सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह किया गया। सत्याग्रह एट अहमदाबाद, अहमदाबाद का सत्याग्रह किया गया 1918 में। और खेदा सत्याग्रह 1918 में। August declaration 1917 by Montagu the then then the then secretary of state and Montfort reform और the government of India act of 1919। Ro Rowlatt act, Rowlatt act March 1919 and the Jallianwala Bagh massacre 13 April 1919। Jallianwala Bagh हत्याकांड कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। जलियांवाला बाग मास्केयर 1919, रोलेट एक्ट 1919 and the Jallianwala Bagh massacre उन्नीस तेरह अप्रैल 1919, तेरह अप्रैल 1919। Khilafat committee was formed and Khilafat movement started. Khilafat committee की स्थापना की गई एंड खिला, खिलाफत मूवमेंट शुरू किया गया 1919 से 1920। नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट असहयोग आंदोलन स्टार्टेड इन 1920 1922, दो साल तक असहयोग आंदोलन चला 1920 से 1922। Women university was founded in Poona, women university की स्थापना की गई पुणे में। फिर आए लॉर्ड रीडिंग, लॉर्ड रीडिंग आए अठारह उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ छब्बीस। Repeal of Rowlatt act, Rowlatt act को वापस लिया गया। चौरी चौरा इंसिडेंट, चौरी चौरा कांड हुआ था किसके में? लॉर्ड रीडिंग के में। आरएसएस फाउंडेड इन 1925, 1925 में आरएसएस की स्थापना हुई थी किसके कार्यकाल में? लॉर्ड रीडिंग में। Suppressed non cooperation movement, non cooperation movement को ख़त्म कर दिया गया। Formation of Swaraj party, Swaraj party का फॉर्मेशन हुआ। फिर इसके बाद में आया मोपला रिवेलियन 1921, took places Kakori train robbery on first August. हाँ।
देखी सवेरे।